इस्राइल हमास में साड़े पांच महीने से जारी जंग की बीच पहली बार गाज़ा में सीज फायर के लिए संयूक तुरास्टर सुरक्षा परिशोद्या ने UNSC में वोटिंग हुई प्रस्ताव के पक्ष में 14 वोट पड़े जबके अमेरिका ने वोटिंग नहीं की अमेरिका ने अपना वीटो पावर का इस्तमाल नहीं करने का फैसला रिया अमेरिका ने इससे पहले सीज फायर से जुड़े तीन प्रस्ताव पर वोट किया था अमेरिका गाज़ा में सीज फायर के पक्ष में रहा है यूएन में हुई वोटिंग के बाद इसराइल के प्रधान मंत्री बेंजमिन नेतन याहू ने बड़ा कदम उठाया है नाराज नेतन याहू ने रक्षा मंत्री का यूएस दौरा रद किया प्रस्ताव के बिना शरत के सभी बंधकों की तत्काल रिहाई की मांगी गई साथ ही गाजा में मानलीय सहायता पहुचाने के लिए सभी बाधाओं को हटाने के लिए कहा गया अब सवाल खड़ा होता है कि क्या इसराइल सिक्योरिटी काउंसल की बात कुमाने गा अगर वो प्रस्ताव के अंदेखी करता है तो उस पर क्या एक्षन होगा UNSC के महसिचिक एंटोनियो गुटेरिस ने एक पोस्ट में कहा है कि सुरक्षा परिश्चोत ने गाज़ा में बहु प्रतिक्षित प्रस्ताव को मन्जूरी दे दी है उन्होंने आगे कहा इस प्रस्ताव को अवश्य ही लागू किया जाएगा विफलता माफी योग ये नहीं होगी चलिए जानते हैं कि क्या United Nations Security Council के प्रस्ताव को नजर अंदास करने पर वो किसी देश के खिलाफ कारवाई कर सकती है UNSC के प्रस्तावों को अंतराश्य कानून माना जाता है सदस्य देशों के लिए इनका पालन करना जरूरी होता है हलाके इसराइल UNSC का इस्थाई या अस्थाई सदस्य नहीं है ऐसे में वो इस प्रस्ताव को मानने के लिए बाद ही नहीं है अगर सुरक्षा परिश्वत में कोई प्रस्ताव पास हो भी जाए तो यहां इसे लागू कराने का कोई जर्या नहीं है हाँ ये जरूर है कि सदस्य देशों की सहमती से इसराइल पर कोई प्रतिबंध ही आने सेंक्शन लगाए जा सकती है इसराइल हमास जंग रोकने के लिए पहला प्रस्ताव नमबर 2023 में माल्टा ने पेश किया था दूसरी बार यूएई ने दिसमबर 2023 में और तीसरी बार फरवरी 2024 में नौर्थ अफरीकी देश अलजीरिया ने प्रस्ताव पेश किया था अमेरिका ने तीनों बार इसे ठुकुरा दिया था अंतराश्ट्री मामलों की समझ रुखने वाले एक्सपर्ट्स की राय माने तो अगर गाजा में युद्ध विराम नहीं होता है तो सेक्योरिटी काउंसल की इस्टाइल या किसी भी देश पर कारवाई करने के संभावना न के बराबर है युनाइटिड नेशन सेक्योरिटी काउंसल युनाइटिड नेशन के छे प्रमुख अंगों में से एक है विश्विशान्ति और सुरक्षा शुनिच्वित करने के मकसद से इसकी स्थापना 24 अक्टोबर 1945 को हुई थी ये एक तरह का व्याश्विक मंच है जो संबंधित देशों ने नजर अंदाज किया है। शांति अभियानों के नागरी कर्मचारी अंतराश्टिये सिविल सेवक होते हैं जिन्हें संयुक्त राश्ट्रे सचीवाले द्वारा भरती और तैनात किया जाता है।